नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आसीस और आप देख रहे हैं लर्ण वेल चैनल दोस्तों मैं आज आपके लिए बहुत ही बढ़िया चीज लेका आया हूँ अगर हम लोग चलते हैं यहां पर इन्वाइस प्रिंट करने के लिए मैं एक इन्वाइस ओपन कर लेता हूँ इसमें हमारा कुछ इस तरीके के इन्वाइस है आप देख सकते हैं इसमें मेरे दो आइटम डले हुए हैं और यहां पे कुछ आदर चार्ज भी है और जीएस्टी है तो अगर हम लोग इसका इन्वाइस प्रिंट निकालने के लिए ज अगर यहां पे कैसा हूँ आप अपनी खुद की भी कोई फिल्ड आइड कर पाएं आप चाहें तो यहां पे आइटम्स भी डाल सकते हैं यसी यह एचसन कोड हो गया हमारा इसमें कितने आइटम की के उपर यह टेक्सेवल वेल्यू लग रहा है और उसका क्या एमाउंट है कितना परसेंटेज मांकी चीजे आही रही हैं यहां पे एक चीज और एड हो जाए कि इस एचसन कोड का कितने आइटम के उपर में यह जी एश्टी लग रहा है और भी थोड़ा सच्छा हो जाएगा देखने में भी नुआइस अच्छा लगेगा इसके अलामा भी यहां प कुग है तो सबसे पहले हमें एक टेक्श-टॉक्मेंट ले लेना यहां पे मैं एक टेक्स-टॉक्यक्ट एड कर देता हूं यहां पर मैं नाम रख देता हूं जैसे GST print करके मैं यहाँ पे एक नाम देता हूँ यहाँ पे कुछ भी एक नाम दे सकते हैं इसको open कर लेते हैं यहाँ पे हमें कुछ codes लिखने होंगे तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं यहाँ जो line है जहाँ पे HSN, SAC, taxable value यह सभी चीज़े जो लिखी हुई है इस line में हमें अपना खुद का field add करना रहेगा तो सबस पहले हमें इस line के बारे हम बताना होगा यहाँ पे code में तो एक bracket ले लेते हैं bracket में has के साथ में लिखेंगे line colon कचिन आपको लगाते जाना है उसके आप फिर यहाँ पे लिखेंगे GST और VCH GST INV print body तो यहाँ पे GST लिखने के बाद में आपको लिखना है VCH GST INV print body करके यह वाला spelling आपका सही होना चाहिए तो हमने यहाँ पे line के बारे हम बता दिया कि हमारी इस line में हमें काम करना है अब इसके बाद यहाँ पे हमें इसी line के अंदर में अपना खुद का एक field add करना है तो यहाँ पे लिखेंगे add right field और colon के चिन आपको लगाते जाना है और अभी हमें जो field add करनी है यहाँ पे यह taxable value के पहले यहाँ जो खाली जगह है यहाँ पे हमें यह field को add कर देना है तो यहाँ पे right field add करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे before किसके पहले VCH GST INV के पहले तो यहाँ पे लिखेंगे VCH GST INV print और कौन सा taxable value यहाँ पे लिखेंगे tax value tax value के पहले हमें add करना है और यहाँ पर आपको एक नाम दे देना रहेगा आप खुद का कुछ भी एक नाम दे सकते हैं आपकी फिल्ड का नाम जैसे मैं यहाँ पर learn will quantity के लिए मैं qtn कर देता हूँ यहाँ लोग quantity एड़ करने वाले हैं ठीक है यह हमने एड़ कर दिया यहाँ पर अब इसी का हम लोग एक डिफिनीशन बना लेंगे इसके पहले हमें एक लाइन और यहाँ पर एड़ कर देनी है इसके quantity के बारे में हमें बताना है इसका कलेक्शन भी हमें त्यार करना रहेगा ताकि वहाँ पर जो भी हमारे देने और यह नाम यहां पर फेस्ट कर देंगे के यहां पर पर इसके ताध फीर इसके लिए हमेंसेट एज करना पड़ेगा और यहां पे आपको लिखना होगा double dollar के साथ में एस प्रिंट ए समय एह कि एसे लिए डवल डॉलर के देंगे percentage s और double noted comma को close कर देंगे और इसके बाद फिर यहां पर फिर column का चीन लगाना है भी हमें अपने collection का नाम यहां पर देना पड़ेगा यहां पर जो भी हम लोग वहां और यहां पर unit कर देता हूं लाश्ट में आप एक कुछ भी एक नाम दे सकते हैं इन दोनों जगह तो अभी यह जो हमने यहां पर नाम जो दिया हुआ है यहां भी हमने नाम दिया इसके लिए क्या चीजह है वहां पर आनी चीह रिजल्ट में यह भी हमने यहां पर बता दिया अब इसका इसका डिफिनीशन भी यहां पर बना लेंगे इसको एक ब्रैकेट लेंगे यहां पर लिखेंगे फिल्ड और इसको पेस्ट करेंगे ब्रैकेट क्लोच करेंगे इसका यूज बता दे कि नेम फिल्ड कर देते हैं आपको वीट तो अगर कितना रखना है इसका क्या रखना है वो सारी चीज़े आप यहां पर लिख सकते हैं नहीं भी लिखेंगे तो भी चलेगा जैसे अगर आपको वीट्थ देनी है तो इहां पर आप एक विएट से दे सकते हैं जैसे कितने रखना है आपको और अीलाइन करना है अधनु करना तो एधना है जाम करते हैं तो इस तरीके से आप दे सकते हैं यह पर और वी जो भी चीज़ें आपको जो चीज़ें यहाँ पर डालनी है आप सब कुछ यहाँ पर डाल सकते हैं तो इसका हमने definition एक बना लिया उसका use बता दिया यहाँ पर जो भी use है उसका name field के लिए रहेगा अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो जैसे यहाँ पर जो भी चीज़े add है पहले से tally में यहाँ जैसे taxable उपर में लिखा हुआ है उसके नीचे value लिखके आ रहा है तो ऐसे हम लोग भी चाहें तो यहाँ पर में taxable की जगह में जैसे यहाँ पर quantity लिख सकते हैं या और कुछ भी लिखना चाहां वो लिख सकते हैं value की जगह में आपका value या total quantity ऐसा करके एक heading जो है हमारा जिसे taxable के पास में आ जाएगा और दूसरा यहाँ पर नीचे value के पास में आ जाएगा ठीक है तो वह भी हमारा line ही है तो उसको भी हम लोग ब्रैकेट मिलेंगे हैस के साथ में लिखेंगे line और यहाँ पर लिखेंगे वी सीए GST INV print title अब यहां पे हमासा रहेगा टाइटल में रहेगा यह जो उपर में लिख लयाता है first में फस्ट रो में वह टाइटल था है सेकेंड नो में जह लिखे आ रहा है वह टाइटल टू रहता है और इसका bracket close करेंगे अब यहां पे हमें बताना होगा इसके बारे में कि हमें क्या चीज़े इसमें अपनी heading क्या देनी है यहां पे क्या चीज़े और कुछ रखनी है तो यहां पे लिखेंगे local अब goals are aipped और हमने जो यहां पे जो नाम दिया हुा था इसी को आपको कोपी करके इदर भी पेस्ट कर देना है और सेट एज और जो भी आपको वहांतों जो भी नाम देना है वह आप एक नाम करके पनाम के अंदर ठीक है अब जैसे हमारा quantity आ गया या तोटल कॉंटिटी लिख सकते हैं तो यहां पर टोटल लिख सकते हैं या कॉंटिटी टोटल ऐसा भी लिख सकते हैं और यह तो हमारा फर्स्ट रो के लिए हो गया फर्स्ट लाइन के लिए हो गया तो यहां पर सेकेंड के लिए भी लिख देते हैं यहां पर टाइटल टू हो जायागा और टाइटल टू के लिए यहां पर लिख देंगे टोटल ऐसा करके जैसे यहां पर हमारा लिखा हुआ है टेक्सेवल वेल्यू ऐसे ही हम लोग वहां पे टोटल लिख दे रहे हैं कॉंटिटी टोटल तो यहां तक हो गया दोस्तों हमारा अभी हमें कलेक्शन बनाना पड़ेगी जो भी चीजे हमने यहां पर डाला हुआ है उसको कंप्यूट कराना पड़ेगा तो यहां पर एक ब्र आपको स्पेलिंग सही लिखना पड़ेगा जीस्ट एनालिसिस प्रेंट समरी ठीक है तो अब यहां पर हमें एग्रिगेट कंप्यूट एजी जी आर कंप्यूट यहां पर जो हमने नाम दिया हुआ है यह वाला इसे आपको कॉपी कर लेना है जो भी आप नाम दिये होंगे वहां पर इसको यहां पेश्ट करेंगे इसका हमें सम कराना है कि जो भी हमारे कॉंटिटी ज रहें वो सम हो के आएं टोटल हो के आएं सेम अगर उनक अब यहां पर सम हम लोग लिख दिए और यहां पर लिखेंगे डॉलर के साथ में जीएश्टी आइटम एक्चुल कॉंटिटी तो सेम जीएश्टी का जो भी रहेगा वह हमारा कॉंटिटी यहां पर टोटल हो के आएगा ठीक है चेसेन के हिसाब से अब फिर उसके आद यहां पर नीचे में लिख देते हैं कम्प्यूट कॉंट का चिन लगाएंगे इस बार हम लोग यह यूनिट वाला नाम ले लेते हैं कि इसको पेस्ट करते हैं और इस बार यहां पर लिखेंगे डॉलर के साथ में जीएस्टी स्टॉक आइटम यू ओ यह तो दोस्तों यह हमारा कम्प्लीट हो गया अभी में कलर हो गया के लिए भी आपको बता जाता हूं कैसे करना है तो इसको टीडियल को एक वाट टैली मे हैं तो यहां पर हेल्प में चलेंगे अगर आप राइम चला रहे हैं तो और यहां पर टीडियल में चले जाएंगे और यहां मैंनेज लोकल टीडियल इधर लास्ट में जो भी खाली जगए आप यहां पर डाल सकते हैं मैं यहां पर specify from drive कर देता हूं मेरे desktop में पड़ा हु हमारा quantity add हुआ कि नहीं हुआ तो बिल्कुल दोस्तों यह हमारा quantity जो है यह एड हो चुका है यहां पर quantity total one piece one piece इधर 0 आ रहा है अच्छा यहां पर लास्ट में यह total जो आ रहा है इसके लिए भी हम लोग इसको ऐसा कर सकते हैं कि यहां पर कुछ ना यह लिखके total जो है हमारा यहां थोड़ा सब पहले आ जाए इसके लिए भी हम लोग कर सकते हैं तो इसी को मैं सीधा copy कर लेता हूं यहां पर जो हमने title two करके लिखा हुआ था विए हमने यहां पहुँत सब्सक्राइब करके यहां तक सभी चीज़े सेम रहनी ही ही है इसके पहले हमें यहांपे GST लिख देना है बस अभी इसको सेव करते हैं वो आपस से गवा टीडियल को लोड करते हैं तो अभी एकदम सही आ रहा है दोस्तों यहां पर आप देख सकते हमारा quantity total जो है जिस जिसका hsn का जितना piece है यहां पर उस उस hsn का उतना यहां पर हो रहा है और हमारा total भी सही जगह में आ रहा है इसटार्टिंग में टोटल आ रहा है वांकी चीजे हमारी इस तरीके से यहां पर आ जा रही है अभुष में अगराप आपको कलर वेवह करने हैं तो आप कलर वेश्यक्यरी कर जेंगे वह इसका कलर टायटल के कलर दे सकते हैं तो कलर कैसे को आप कोपी कर किया है पेस्ट करिये और यहां पर परिंट बीजी अ ही भैक्राइंट के लिए print bg लिख देंगे और यहां पर आप color का नाम लिख देंगे जैसे मुझे blue color देना है और सेम ऐसे ही आपको quantity के लिए भी आप चाहें यहां total जो है उसके लिए भी आप इसी को यहां भी paste कर सकते हैं अब इसको सेब करेंगे और रिफ्रेश करते गवाद है और printKap I do अब है अब हो आप देख सकते यहां पर हमारा उजे चीज लर होके आ रहा है अगर आपको यह जो लिखा हुआ है इसको विए आपको कलर करना है तो इहाँ पर लिखे वाले को भी आप कलर कर सकते हैं इधर आपको प्रिंट बीजी की जगह में प्रिंट एफ जी कर देना है और इसको एक कलर दे देते हैं और शेप करते हैं कर अब यहां पर हमारा यह जो लिखा हुआ है वह भी हमारा रेड़ होके आ रहा है और टोटल जो लिखा हुआ है वह हमारा ब्लैक कलर में आ रहा है तो यह बाकी चीजे Taxable value यह सभी चीजæं भी अगर आपको color करनी है तो same इसी तरीके से आप Taxable value वाली field को भी color कर सकते हैं तो सब से अच्छा है तरीका आप का कि यहां पर आप कर यहीं पर यहां पर और कर दीजिया जैसे यह हमारा print टेक्स वैल्यू करके हमने जो लिखा हुआ है इसी को हम लोग यहां पर लोकल फेल्ड और इसका नाम दे देंगे ठीक है और इसी में हम लोग प्रिंट बीजी कि आपको जो कलर देना है ग्रे करना है तो यहां पर ग्रे कर सकते हैं इसको सेब करके गवार चलते हैं चक कर देते हैं अभी आप यहां पर देख सकते हैं कि यह हमारा टैक्सेबल वैल्यू और पूरी की पूरी लाइन जो है कलर हो चुकी है अगर आपको सिंगल एक ही कलर में रखना है सिर्फ टैक्सेबल वैल्यू कलर होके दिखे तो यहां तो यह इसमें आपको यह प्रिंट बॉड़ी में करने के बजाए में आप इसको यहां पर रख सकते हैं टाइटल में यहां पर आप इसको टाइटल के नीचे रखेंगे तो आपका सिर्फ टाइटल वाला पार्ट ही बस कलर होगा आप चाहें तो उस फिल्ड को पूरे को पूरे को कलर कर सकते हैं या तो सिर्फ आपको टाइटल बस कलर करना है आप येलो करना चाहें तो येलो कर सकते हैं आप अपने हिसाब से उसको चेंज कर सकते हैं आपको जिस भी कलर में चाहिए और सेम ऐसे ही आपको टोटल वाला जो लाइन है मतलब अपना सेकेंड वाला उसको भी आप ऐसे ही कलर कर सकते हैं तो एक को हम लोग येलो कर देते ह कि आपको जैसा एक्षा आपको जैसा इन्वाइश सी हीी ओस खESAP से आप up color वगरे भी एट कर सकते हैं इस फिल्ड में है झाल अब देख सकते हैं कि हमारे जोभी Hol Advisor आपको अलग-अलग चाहर है तो आप कर दे रहा हूं यहां पर जैसे हमारा यह टेक्सेवल वेल्यू वाला जो फिल्ड है वहां पर टेक्सेवल लिखके जो आ रहा था उसको आपको ऑगर चेंज करना है तो यहां पर से प्रिंट्ट फीजी की जगह में हम लोग लिख देंगे इंफो और जो टैक्सेबल करके लिखा हुआ था उसको जी-सटी जी-सटी आर ऐसा जी-सटी अमाउंट या जी-स-टी- ऐसा कर देते हैं जहें ती वैल्यू को झ pushesको सेब करते हैं देखते हैं चंज हुआ कि नहीं हुआ कि ईप सब्सक्राइब हृच्छ तो दोस्तो भी आप देख सकते यहां पर हमारा GST GR हमारा जोन यहां पर चेंज हो और आजाये गाझाद सफ्षाफ यह पूरी की परी field को modified कर सकते हैं change कर सकते हैं अपना खुद का एक part add कर सकते हैं यहां पर तो दोस्तों आप इसको जरूर बनाईए बहुत ही simple coding से आप इसको कर सकते हैं तो अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्रिस लाइक से जरूर कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करके जरूर रखिए मैं ऐसी चीज़े आपके लिए लाते रहता हूं और भी इसमें अगर आपको कुछ डाउट है और चीज़े कुछ पूछनी है तो आप कमेंट करिए मैं कोसिस करूंगा उसका जवाब देने के लिए तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद